मैं HIV AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya पिछले सत्रह सालों में बारह हजार से भी अधिक पेशेंट का कंसल्टेशन कर चुका हूं। ये चैनल एचआईवी के एक्सपर्ट डॉक्टर द्वारा संचालित है और यहाँ पर जानकारी विज्ञान के आधार पर दी जाती है। लेकिन याद रखिए, समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। यहाँ पर कई बातें एक आम जानकारी के लिए है। कभी भी किसी भी किस्म की जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले HIV AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। हमारा मिशन है HIV पॉजिटिव को स्वस्थ और संपूर्ण जीवन देना, और हमारा विजन है श्रेष्ठ इलाज के साथ HIV के बारे में पर्याप्त समझ देना। याद रखें, आज के समय में, में दुनिया में किसी भी देश में कोई भी डॉक्टर या कोई भी इंसान आपको HIV फ्री नहीं कर सकता, आपका HIV नहीं मिटा सकता। ऑनलाइन, इन क्लिनिक, न्यूज़पेपर या तो किसी भी माध्यम से HIV की कोई ऐसी जाहिरात या तो एडवर्टाइजमेंट करता है कि हम आपका HIV मिटा देंगे, तो याद रखिए वह एक झूठ है, फ्रॉड है या धोखा है। आज के समय में वह चाहे कोई भी माध्यम हो, Ayurvedic, homeopathy, herbal medicine, gene therapy, allopathy या कोई भी साइंस किसी भी तरह से HIV नहीं मिटा सकता। इसलिए HIV मिटाने के चक्कर में आप अपना स्वास्थ्य, समय और संपत्ति तीनों का नुकसान कर सकते हैं। इसीलिए HIV को मिटाने की लालच में ना आए और किसी भी किस्म के फ्रॉड और स्कैम के शिकार न बने। इस वीडियो में हम जानेंगे कॉन्डोम के इस्तेमाल के बाद HIV का डर, कॉन्डोम फटने का मुख्य कारण, कॉन्डोम के फटने को कैसे रोकें, कॉन्डोम का उपयोग कैसे करें, कॉन्डोम से जुड़ी सामान्य गलतियां, खरीदना, रखना, उपयोग करना, निकाल के संबंधित क्या करें और क्या न करें। सभी को नमस्कार, मैं Dr Ketan Ranpariya एक HIV AIDS विशेषज्ञ हूं और आज हम कॉन्डोम के बारे में बातचीत करने जा रहे हैं। मेरा लक्ष्य आपको आत्मविश्वास से, प्रभावी ढंग से और बिना किसी डर के कॉन्डोम का उपयोग करने के लिए आवश्यक ज्ञान देना है। चाहे आप कॉन्डोम का इस्तेमाल पहली बार करने वाले हो या सालों से इस्तेमाल कर रहे हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। कॉन्डोम फटने से लेकर सामान्य गलतियां, सुरक्षित निकाल के साथ और भी बहुत कुछ कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कॉन्डोम के इस्तेमाल के बाद HIV का डर। कॉन्डोम काफ़ी सुरक्षित होते हैं। जब सही तरीके से उपयोग किया जाता है तो कॉन्डोम HIV को रोकने में बहुत प्रभावी होते हैं। यदि आपने हमारे द्वारा आगे बताए जाने वाले चरणों का पालन किया है तो आपका जोखिम बेहद कम है। टेस्ट मानसिक शांति प्रदान करता है। यदि आप चिंतित हैं तो टेस्ट करवाना हमेशा एक विकल्प होता है।
कॉन्डोम हटाने के बाद hiv का डर, आपकी चिंताओं का समाधान। कॉन्डोम आपकी ढाल है। कॉन्डोम hiv के खिलाफ आपकी रक्षा के लिए पहला कदम है। जब सही ढंग से और लगातार उपयोग किया जाता है तो वे एक विश्वसनीय रक्षण पैदा करते हैं जो hiv के फैलाव के बॉडी फ्लूइड के आदान प्रदान को रोकता है। अध्ययनों से लगातार पता चला है कि कॉन्डोम hiv के फैलाव को रोकने में काफी प्रभावी है। इसलिए यदि आपने कॉन्डोम का सही ढंग से उपयोग किया है और यह शारीरिक संबंध के दौरान बरकरार रहता है तो निश्चिंत रहें। उचित उपयोग पर ध्यान दें। सेक्स के बाद थोड़ी चिंता महसूस होना स्वाभाविक है, खासकर यदि आप hiv के बारे में चिंतित हैं। हालांकि डर पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय इस तथ्य पर ध्यान केंद्रित करें कि आपने अपनी सुरक्षा के लिए एक सक्रिय कदम उठाया। यदि आपने हमारे द्वारा आगे चर्चा किए जाने वाले चरणों का पालन किया है, जिनमें साइज, एक्सपायरी डेट, सही मात्रा में लुब्रिकेंट का उपयोग करना और कॉन्डोम को सही ढंग से लगाना, तो आपने अपने जोखिम को कम करने के लिए वह सब कुछ किया है जो आप कर सकते हैं। टेस्ट। यदि सावधानी बरतने के बावजूद आप अभी भी खुद को चिंतित पाते हैं तो hiv का टेस्ट कराना हमेशा एक विकल्प होता है। आधुनिक hiv टेस्ट सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं और संपर्क में आने के कुछ ही हफ्तों के भीतर वायरस का पता लगा सकते हैं। याद रखें, hiv को बढ़ने से रोकने के लिए तुरंत पता लगाना महत्वपूर्ण है। इसलिए यदि आपको कोई संदेह है तो Dr. Ketan Ranpariya से बात करने या टेस्ट कराने में संकोच न करें। याद रखें, ज्ञान ही शक्ति है। hiv को फैलने से रोकने के बारे में खुद को शिक्षित करना डर और चिंता को दूर करने का सबसे अच्छा तरीका है। ये समझकर कि कॉन्डोम कैसे काम करता है और उसका सही तरीके से उपयोग करके आप अनावश्यक चिंता के बिना सेक्स का आनंद ले सकते हैं। कॉन्डोम आपको स्वस्थ शारीरिक संबंध पर नियंत्रण रखने और hiv से खुद को बचाने के लिए सशक्त बनाता है। यदि आपके पास और कोई प्रश्न या चिंताएं हैं तो व्यक्तिगत मार्गदर्शन और सहायता के लिए बेझिझक हमसे संपर्क करें। कॉन्डोम फटने का मुख्य कारण। बहुत छोटे कॉन्डोम का उपयोग करने से वह खींच सकता है और फट भी सकता है। इसके विपरीत बहुत बड़ा कॉन्डोम का उपयोग करने से यह फिसल सकता है या निकल भी सकता है, जिससे उसका उद्देश्य पूरी तरह से विफल हो जाएगा। यहाँ तक कि कॉन्डोम की भी एक शेल्फ लाइफ होती है। वे जिस लेटेक्स या अन्य सामग्री से बने होते हैं, समय के साथ खराब हो जाते हैं। एक्सपायर्ड कॉन्डोम बाहर से तो ठीक लग सकता है, लेकिन इसके उपयोग के दौरान इसके टूटने या फटने का खतरा बढ़ जाता है। तो कॉन्डोम का इस्तेमाल करने से पहले हमेशा एक्सपायरी डेट देखना ना भूलें। सेक्स का मतलब आनंददायक होना है, दर्दनाक नहीं। पर्याप्त लुब्रिकेंट के बिना कॉन्डोम का उपयोग करने से घर्षण पैदा होता है, जिससे असुविधा हो सकती है और हाँ, कॉन्डोम फट भी सकता है। घर्षण से गर्मी उत्पन्न होती है और कॉन्डोम कमजोर हो सकता है। यदि आपके या आपके साथी के लंबे नाखून, अंगूठियां या अन्य आभूषण हैं जो कॉन्डोम के संपर्क में आते हैं, तो ये कॉन्डोम को फाड़ सकता है।
आपको आश्चर्य होगा कि कितने लोग कॉन्डोम के पैकेट को अपने दांतों या नुकीली वस्तुओं से खोलते हैं। आपके इस्तेमाल करने से पहले ही कॉन्डोम को खराब करने का यह एक आम तरीका है। कॉन्डोम को सावधानी से संभालें, उन्हें अपनी उंगलियों से धीरे से खोलें। याद रखें, कॉन्डोम में छोटे छोटे छेद भी इसकी प्रभावशीलता से समझौता कर सकते हैं। कॉन्डोम की विफलता के सामान्य कारणों को समझकर आप इसे रोकने के लिए कदम उठा सकते हैं और एक सुरक्षित और सुखद सेक्स का अनुभव सुनिश्चित कर सकते हैं। कॉन्डोम के फटने को कैसे रोकें? सही साइज चुनें। यह आराम से फिट होना चाहिए लेकिन बहुत टाइट नहीं होना चाहिए। कई ब्रांड अलग अलग साइज पेश करते हैं, जो आपके लिए उपयुक्त है उसे ढूंढें। कॉन्डोम सभी के लिए एक साइज का नहीं होता। बहुत अधिक टाइट कॉन्डोम सिकुड़ जाएगा, जिससे दबाव पड़ने पर उसके फटने का खतरा बढ़ जाता है। दूसरी ओर, बहुत ढीला कॉन्डोम अपनी जगह पर नहीं टिक पाता, जिससे शारीरिक संबंध के दौरान उसके फिसलने का खतरा बढ़ जाता है। टिप: जब तक आपको सही साइज न मिल जाए, विभिन्न ब्रांडों और साइज के साथ प्रयोग करने से न डरें। कई ब्रांड सैंपल पैक या ऑनलाइन फिटिंग गाइड पेश करते हैं। उपयोग से पहले हमेशा एक्सपायरी डेट जांचें। कॉन्डोम हमेशा के लिए नहीं रहता। वे जिन सामग्रियों से बने हैं वे समय के साथ खराब हो जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं और क्षति के प्रति अधिक संवेदनशील हो जाते हैं। हमेशा कॉन्डोम के रैपर या बॉक्स पर लिखी एक्सपायरी डेट की जांच करें। यदि यह बीत चुकी है तो इसे फेंक दें और एक नया कॉन्डोम ले लें। याद रखें, गर्मी और नमी कॉन्डोम को खराब करने की प्रक्रिया को तेज कर सकती है, इसलिए अपने कॉन्डोम को सीधे धूप से दूर ठंडी, सूखी जगह पर रखें। सही मात्रा में लुब्रिकेंट का प्रयोग करें। आरामदायक और सुरक्षित सेक्स अनुभव के लिए लुब्रिकेंट आवश्यक है। ये घर्षण को कम करता है, जलन के जोखिम को कम करता है और कॉन्डोम को फटने से बचाने में मदद करता है। कॉन्डोम के लिए पानी आधारित लुब्रिकेंट सबसे अच्छा विकल्प है, क्योंकि वे लेटेक्स को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। तेल आधारित उत्पादों से बचें क्योंकि वे लेटेक्स को नुकसान पहुंचा सकते हैं। सावधानी से खोलना। कॉन्डोम को अपनी उंगलियों से सावधानीपूर्वक खोलें। कॉन्डोम नाजुक होते हैं, इसलिए इनका सावधानी से उपयोग करें। अपने दांतों या नुकीली वस्तुओं से पैकेट को खोलने से बचें। छिद्रित किनारे को धीरे से फाड़ने के लिए अपनी उंगलियों का उपयोग करें। एक बार खुलने के बाद कॉन्डोम को साफ हाथों से पकड़ें और अनावश्यक खींचने से बचें। याद रखें, एक छोटा सा छेद भी कॉन्डोम को बिन असरकारक बना सकता है, इसलिए सावधान रहें। कॉन्डोम का असरकारक रूप से उपयोग करने के लिए इन चीज़ों का ध्यान रखना अत्यंत आवश्यक है। इन सरल स्टेप का पालन करके आप कॉन्डोम के फटने के जोखिम को काफ़ी कम कर सकते हैं और चिंता मुक्त अनुभव का आनंद ले सकते हैं।
कॉन्डोम का उपयोग कैसे करें? सुनिश्चित करें कि यह सील है और एक्सपायर नहीं हुआ है। अपनी उंगलियों का प्रयोग करें, दांतों का नहीं। वीर्य के लिए जगह छोड़ने के लिए कॉन्डोम की टिप को दबाएं। कॉन्डोम को खड़े लिंग की नोक पर रखें और इसे आधार तक रोल करें। वीर्य को कॉन्डोम से बाहर निकलने से रोकने के लिए निकालते समय कॉन्डोम के आधार को पकड़ें। कॉन्डोम को सावधानी से उतारें और एक गांठ में बांध लें। इसे कूड़ेदान में फेंक दें। कॉन्डोम से जुड़ी सामान्य गलतियां। किसी भी प्राइवेट पार्ट के संपर्क से पहले कॉन्डोम को पहनना आवश्यक है। टिप पर जगह न छोड़ने से कॉन्डोम फट सकता है। कॉन्डोम केवल एक बार उपयोग के लिए है। उपयोग से पहले और बाद में कॉन्डोम का निरीक्षण करें। खरीदना, रखना, उपयोग करना और फेंकना, क्या करें और क्या न करें। क्या करें? प्रतिष्ठित दुकानों या क्लिनिकों से कॉन्डोम खरीदें। कॉन्डोम को ठंडी, सूखी जगह पर रखें। हर बार एक नए कॉन्डोम का उपयोग करें। क्या न करें? कॉन्डोम उन जगहों पर न रखें जहां वे गर्मी या धूप के संपर्क में आ सकते हैं। कॉन्डोम को अपने वॉलेट या कार में न रखें जहां वे क्षतिग्रस्त हो सकते हैं। कॉन्डोम को शौचालय में न बहा दें। मुझे आशा है कि इस वीडियो ने आपको आत्मविश्वास के साथ कॉन्डोम का उपयोग करने के लिए सशक्त बनाया है। याद रखें, कॉन्डोम आपकी और आपके पार्टनर की सुरक्षा के लिए एक आवश्यक चीज़ है। यदि आपके कोई प्रश्न है तो बेझिझक मुझसे ऑनलाइन बात करें और मैं उनका उत्तर देने की पूरी कोशिश करूंगा। इस वीडियो को लाइक करना न भूलें और अधिक जानकारीपूर्ण सामग्री के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए धन्यवाद। HIV AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya से HIV treatment, HIV counselling, laboratory test, post exposure prophylaxis, pre exposure prophylaxis या hiv के इलाज के लिए ऑनलाइन बात करने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप करें। HIV के ट्रीटमेंट के बारे में और अधिक जानकारी के लिए लेफ्ट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें और hiv की दवाई के बारे में और अधिक जानकारी के लिए राइट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें।